कालू, अब हमारा बेटा बड़ा हो गया है, अब इसे चोरी करने अपने साथ लेकर जाया करो। अगर हम इसे कुछ नहीं सिखाएंगे तो कैसे सारी जिंदगी गुजारेगा हमारा बेटा।
गोरी, मैं तो कहता हूँ हम इसे चोरी करना सिखाने की बजाय स्कूल भेजते हैं और पढ़ा लेते हैं।
दफा करो स्कूल को, पढ़ लिख कर कौन सा अफसर बन जाना है जग्गू को। कौवे का बेटा है और कौवे चोरियां करते ही अच्छे लगते हैं।
हाँ हाँ मम्मा, मैं चोर बनूंगा अपने मम्मा पापा की तरह, बल्कि अपने मम्मा पापा से भी बड़ा चोर।
फिर कालू अपनी पत्नी की बात मानते हुए पहले दिन चोरी करने जग्गू को अपने साथ ले जाता है। वो बाप बेटा घर से निकलते हैं।
वो सामने चिड़िया का घर है बेटा, घर से थोड़ी दूर छुपकर बैठ जाते हैं, इधर उधर देखते हैं और अगर कोई ना हो तो फिर घर के पास चले जाते हैं। अब चलो हम घर के पास जाते हैं। पापा, अगर कोई देख रहा हो तो फिर क्या करते हैं? फिर भागते नहीं हैं, बल्कि वहीं छुपकर बैठे रहते हैं। चलो अब।
फिर वो दोनों चिड़िया के घर के पास चले जाते हैं।
खिड़की से देखते हैं, अगर घर वाले सो रहे हों तो आहिस्ता से घर के अंदर जाते हैं, जैसे ये चिड़िया सो रही है। चलो अब चिड़िया के घर में चले जाते हैं।
फिर वो दोनों चिड़िया के घर में जाते हैं और चिड़िया के जमा किए हुए दाने उठा लेते हैं।
अब जैसे खामोशी से आए हैं वैसे ही खामोशी से वापस चले जाएंगे।
ऐसे कालू अपने बेटे को साथ लेकर घर चला जाता है। आ गया मेरा बेटा ट्रेनिंग लेकर।
हाँ मम्मा, मैं आ गया। आज मैंने पापा से बहुत कुछ सीखा है। मैंने जग्गू को सब सिखा दिया है। मगर पापा, मैंने देखा है हमने कितनी बार चिड़िया के घर से दाने चुराए हैं, मगर फिर भी कई बार भूखे हम ही सोते हैं। चिड़िया आंटी के घर से तो हमें हर बार दाने मिल जाते हैं।
ऐसी बातें नहीं सोचते बेटा, चुप करके दाने खाओ और सो जाओ।
दूसरे रोज जग्गू कौवा यही बात सोचे जा रहा था कि चिड़िया आंटी के घर से दाने क्यों खत्म नहीं होते। यही सोचते हुए जग्गू कौवा चिड़िया के पास चला जाता है।
आंटी आंटी, क्या आपने भोजन खा लिया है?
नहीं जग्गू बेटा, आज मैं भूखी ही हूँ।
आंटी, वो क्यों?
बेटा, कोई चोर, बेटा, कोई चोर आज रात मेरे घर से भोजन चुरा कर ले गया था, इसलिए आज मैंने अभी तक कुछ नहीं खाया। जग्गू जानना चाहता था कि चिड़िया आंटी अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारती है और उसके घर में फिर से भोजन कैसे आ जाता है।
आंटी, आज का दिन मैं भी आपके साथ ही गुजारूँगा और मैं भी भोजन की खोज में आपके साथ जाऊँगा।
फिर चिड़िया जग्गू को साथ लेकर भोजन की खोज में निकल जाती है। थोड़ी दूर चिड़िया को एक घायल पक्षी नज़र आता है। जग्गू बेटा, हम कितने ही भूखे क्यों ना हो, मगर जब किसी पक्षी को मुसीबत में देखें तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए। चलो उस घायल पक्षी की मदद करते हैं। पक्षी, क्या हुआ? आपके पंख पर चोट कैसे आई?
मैं पेड़ से अमरूद तोड़ रहा था कि नीचे गिर गया। मुझे थोड़ा सा पानी पिला दो।
जग्गू बेटा, आप यहीं बैठें। फिर चिड़िया नदी में जाती है और एक पत्ते में थोड़ा सा पानी लाकर उसे पिला देती है।
चिड़िया, अब मैं ठीक हूँ, आप अब जाएँ।
चिड़िया और जग्गू आगे बढ़ते हैं। थोड़ी दूर चिड़िया को कुछ भोजन मिल जाता है। वहाँ कुछ दाने चावलों के थे। जग्गू बेटा, वो देखो, हमें भोजन मिल गया है। चलो हम वहाँ से चावल लेते हैं। फिर चिड़िया और जग्गू वहाँ जाते हैं।
आंटी चिड़िया, आपने कभी चोरी की है?
नहीं बेटा, जो चोरियाँ करता है, बुरे काम करता है, उसके मन को कभी सुकून नहीं मिलता। वो हमेशा परेशान रहता है और किसी ना किसी मुसीबत में फंसा रहता है। मैं मेहनत करती हूँ, ईमानदारी से काम करती हूँ, इसलिए मैं हमेशा जागती तो भूखी हूँ, मगर कभी भूखी सोई नहीं।
चिड़िया आंटी, मैं भी कुछ चावल अपने घर ले जाता हूँ।
हाँ बेटा, अपने मम्मा पापा के लिए भी भोजन ले जाओ, वो भी खा लेंगे। फिर जग्गू और चिड़िया चावल लेकर वापस उड़ते हैं और जग्गू घर पहुंच जाता है।
अरे वाह वाह, मेरा बेटा तो पक्का चोर बन गया है, दिन में भी चोरियां करने लगा है।
मम्मा, मैंने रात पापा के साथ गुजारी और दिन चिड़िया आंटी के साथ। जो सुकून मुझे चिड़िया आंटी के साथ मेहनत से भोजन ढूंढने में मिला, वो सुकून मुझे रात को पापा के साथ चोरी करने में नहीं मिला। किसी का भोजन चुरा कर खाने से कहीं अच्छा है कि हम अपनी मेहनत से कमा कर खाएं। मैंने आज चिड़िया आंटी से ये सीखा है।
जग्गू बेटा, भोजन ढूंढना, मेहनत करना बहुत मुश्किल है और चोरी करना बहुत आसान है। मैंने तो सारी जिंदगी यही सीखा है।
मगर मैं आज के बाद चोरी नहीं करूँगा।
फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर एक रात गोरी कौवी तोते के घोंसले से भोजन चुरा रही थी कि तोते की आंख खुल जाती है। चोर चोर, मैं अभी पूछता हूँ तुम्हें। तोता पास में पड़ी बड़ी लाठी उठाकर गोरी के पंख पर मारता है, जिससे गोरी का पंख टूट जाता है और वो वहीं गिर जाती है। दूसरे रोज कोई पक्षी गोरी को उठाकर उसके घर छोड़ जाता है।
मम्मा, अगर उस दिन आपने मेरी बात मानी होती तो आज आपका पंख ना टूटता। क्या अब आप चाहोगी कि कोई आपके बेटे का पंख भी तोड़ दे और वो भी आपकी तरह सारी जिंदगी के लिए अपाहिज हो जाए?
ये सुनकर गोरी कौवी रोने लग जाती है।
बेटा, मुझे माफ़ कर दो, मैं गलत थी। आज मुझे एहसास हो गया है कि बुरे काम का अंत हमेशा बुरा ही होता है। आप ठीक हो बेटा?
मगर अब पछताने से क्या, अब गोरी कौवी अपना पंख तुड़वा बैठी थी और वो कभी उड़ नहीं सकेगी। कुछ दिनों से जंगल में पक्षी बीमार हो रहे थे। सब पक्षी बहुत परेशान थे कि आखिर क्या बात है जो सब बीमार हो रहे हैं। फिर बुलबुल उन्हें बताती है कि आपकी नदी का पानी बहुत गंदा हो गया है। जब तक आप नदी के पानी को साफ नहीं करेंगे, बीमारियां आपका पीछा नहीं छोड़ेंगी। ये सुनकर सब पक्षी नदी पर जाते हैं। यहाँ तो सच में बहुत गंदगी है। प्लास्टिक बैग्स और खाली बोतलें, हमें ये सब साफ करना होगा। हमें अपने लिए नदी का पानी साफ करना होगा। मगर ये सब हम कैसे कर सकते हैं? ये कचरा तो बहुत ज़्यादा है। हम सब मिलकर पूरा साल भी लगे रहें तो फिर भी ये कचरा साफ नहीं होगा।
जो भी है, कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। जो भी है, हम सब मिलकर कल से काम शुरू करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता अपनी नदी को साफ करेंगे।
फिर वो सब वहाँ से चले जाते हैं। कालू जी, सुना है चिड़िया, कबूतर और तोता चले हैं नदी को साफ करने। मेरे पास भी आए थे। मैंने कहा कि मुझसे ये सफाई के काम नहीं होते, मैं कोई काम वाली मासी हूँ। और फिर वो चले गए।
अगर नदी का पानी साफ हो जाए तो सबका फायदा होगा, सब पक्षी बीमारियों से बच जाएंगे।
तो फिर तुम ही जाकर कराओ उनके साथ नदी की सफाई, मुझसे नहीं होती। मम्मा, आज आप परेशान क्यों हैं? बेटा, नदी का पानी बहुत गंदा हो गया है, उसे साफ करना है, मगर कचरा इतना ज्यादा है कि बहुत मुश्किल लग रहा है। मम्मा, ये भी कोई परेशानी वाली बात है। आप रस्सियों से एक जाल बना लें और सब मिलकर उस जाल की मदद से कचरा निकाल लें नदी के पानी से। ये सुनकर चिड़िया बहुत खुश हो जाती है। बेटा, ये बात तो हमारी अकल में आई ही नहीं, हम सब कल ऐसा ही करेंगे। और फिर दूसरे रोज चिड़िया कबूतर को साथ लेकर एक बड़ा जाल तैयार करती है और वो सब मिलकर बड़े जाल की मदद से नदी के पानी को साफ करना शुरू करते हैं। जाल की मदद से काम बहुत जल्दी हो रहा था। ऐसे शाम तक वो नदी का सारा पानी साफ कर लेते हैं। अब वो सब बहुत खुश थे।
अब हम जंगल के रास्ते में डस्टबिन रखेंगे और सारा कचरा नदी में फेंकने की बजाय डस्टबिन में फेंकेंगे।
और फिर ऐसे हमारी नदी का पानी हमेशा साफ रहेगा। फिर वो सब मिलकर जंगल के रास्ते में जगह-जगह डस्टबिन रख देते हैं। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। एक दिन गोरी कौवी का पापड़ खाने को बहुत मन कर रहा था। जंगल में एक पक्षी पापड़ बेच रहा था। गोरी उस पक्षी के पास जाती है। पक्षी जी, पैसों के अलावा प्लास्टिक लेकर भी पापड़ दे देते हो क्या?
हाँ हाँ, जो मिल जाए, प्लास्टिक हो या लोहा, मैं सबके बदले में पापड़ दे देता हूँ।
तुम यहीं रहो, मैं अभी आई। फिर गोरी जल्दी से वहाँ से जाती है।
और इधर उधर देखती हुई डस्टबिन से कचरा निकालकर फेंक देती है और डस्टबिन उठाकर भाग जाती है। ये लो डस्टबिन, प्लास्टिक की है, ये लो और मुझे बदले में करारे करारे पापड़ दे दो। फिर वह पक्षी गोरी से प्लास्टिक की डस्टबिन लेता है और उसे पापड़ दे देता है। गोरी पापड़ लेकर अपने घर भाग जाती है। अभी शाम भी नहीं हुई थी कि जंगल में खबर फैल जाती है कि किसी ने डस्टबिन चोरी कर लिए हैं। हम किसी को ऐसा नहीं करने देंगे, हमें चोर को पकड़ना होगा, नहीं तो हमारी नदी का पानी फिर से गंदा हो जाएगा।
चलो हम सब जाकर पुलिस को बताते हैं।
फिर कबूतर और चिड़िया पुलिस के पास जाते हैं।
सबसे पहले मुझे जाना होगा पापड़ों वाले के पास, जो प्लास्टिक खरीदता है और बदले में पापड़ देता है।
इंस्पेक्टर जी, छोड़ना नहीं उसे, जो भी चोर है उसे पकड़ना होगा। फिर पुलिस जाती है और पापड़ों वाले के पास से डस्टबिन मिल जाते हैं।
सीधे से बता दो, तुमने ये डस्टबिन कहाँ से लिए? अगर ना बताया तो बहुत मार पड़ेगी। मुझे ना मारना इंस्पेक्टर जी, ना मारना। मैंने ये प्लास्टिक की डस्टबिन गोरी कौवी से पापड़ों के बदले में ली है। तो चोर पकड़ा गया।
फिर पुलिस डंडा लेकर गोरी के घर जाती है। पापड़ों वाला पक्षी भी साथ ही था। चिड़िया, कबूतर और तोता भी आ जाते हैं। गोरी अपने घर के बाहर बैठी पापड़ खा रही थी।
वो रही, वो रही जिससे मैंने प्लास्टिक की डस्टबिन ली थी। मैं खिलाता हूँ तुम्हें पापड़, चोरनी कहीं की।
ये झूठ बोल रहा है, मैंने ऐसा नहीं किया।
ये बात तो जेल जाकर ही पता चलेगी।
मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई, मैं फिर कभी ऐसा नहीं करूंगी। फिर पुलिस चिड़िया और कबूतर के कहने पर गोरी को माफ कर देती है। अब गोरी जल्दी से जाओ और सारा कचरा उठाकर फिर से डस्टबिन में डालो।
अगर ना गई तो जेल जाना पड़ेगा।
मैं अभी गई, मैं सारा जंगल साफ कर दूंगी, परंतु प्लीज मुझे जेल ना भेजना, मुझे जेल जाने से बहुत डर लगता है। ऐसे गोरी कौवी पकड़ी जाती है और उसे जंगल की सफाई करना पड़ती है। प्यारे दोस्तों, अपने आसपास की जगहों को हमेशा साफ रखो और कचरा हमेशा डस्टबिन में फेंको।